नमस्कार किसान भाईयों बजर्ग न्यूज पॉइंट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत हैं धान के ताजा रेट और तेजी मंदी खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें आपका अपना चैनल है जहां पर आपको धान के ताजा भाव सबसे पहले पर दान किये जाते हैं किसान भाईयों दान के भाव को लेकर आज बड़ी खुसकवरी आई है आज दान के भाव में उच्छाल देखने को मिला है केंद सरकार की तरफ से दान पर नई नीती बनाई जा रही है दान उत्पादक किसानों को बड़ा फैंसले का जो फाइदा है वो मिलेगा अगर आप सरकारी खरीद पे दान वेशते हैं तो बैतर गंटे के अंदर-अंदर किसानों को बुगतान किया जाएगा वहीं 25 क्रोड रुपे जो है वो सरकार ने जारी किया है किसानों को बोनस देने के लिए जिया दोस्तों चार राजियों में किसान बाईयों को बोनस दिया जाएगा जिसमें आपको 500 रुपए से लेकर के 800 रुपए परती क्यूंटल तक आप जो फाइदा है वो मिलने वाला है वहीं किसनवें बात कर लेते हैं आज मंडियों में दान के बाव क्या है उसके बाद में आगे आपको पूरी जानकारी देंगे रानिय मंडि में आज दान 1401 कमबाईन विका है 400 रुपए परती क्यूंटल कलायत मंडि में दान 1121 हाथ विका है 400 रुपए शतरा सो अठारा हाथ से निकाले दान का बाव रहा है 420 रुपए परती क्यूंटल सिर्शा मंडि में किसान विका है 300 रुपए से लेकर के 3700 रुपए परती क्यूंटल तक P.P.1 दान विका है 3500 रुपए से 400 रुपए चाओदा सो एक दान का बाव रहा 3700 रुपए से लेकर के 420 रुपए परती क्यूंटल नरेला मंडी में दान विकाय किसान भाईयों 1718 हात का बाउ 4290 रूपे परती केविटल 1847 दान हात विकाय 3500 रूपे 1509 दान भाउ हात का 3600 रूपे परती केविटल नजपकट मंडी में किसान भाईयों दान 1121 विकाय 4600 रूपे परती केविटल 17-18 दान विकाई 4200 रुपे 17-1847 दान हाथ का भाउ 3400 रुपे रहा है रतिया मंडी में आज दान 1401 कमबाईन विकाई 4300 रुपे परती के उटल दान 1509 कमबाईन विकाई 3500 रुपे दान 17-18 कमबाईन विकाई 4900 रुपे परती के उटल जुलाना मंडी में आज किसान बैयों दान 1718 कंबाइन विका है 4900 रुपे दान 1121 हाथ विका है 4600 रुपे परती के उन्ठल फत्यबाद मंडी में दान 1401 विका है 400 रुपे 1121 दान आत का बाउ 4600 रुपे परती के उन्ठल समालखा मंडी में आज किसानवयों 1121 दान विका है 450 रुपे, दान 1718 विका है 450 रुपे के हिसाब से किसानवयों 1118 विका है 550 रुपे मंडे में दान का बाव रहा आज किसानवयों 1118 विका है कमबाईन विकाई 3500 रुपे से 3700 रुपे दान 1509 कमबाईन विकाई 3200 रुपे परतिके उन्टल दान ताज का बाउ रहा 25 रुपे से 2600 रुपे डबरा मंडी में किसान भाईयों 1847 दान कमबाईन विकाई 3200 रुपे परतिके उन्टल 1509 दान बाउ कमबाईन का 3450 रुपे जिन्द मंडी में किसान भाईयों दान 11-21 का बाउ रहा च्यारी सो रुपे दान 17-16 का बाउ त्यारी सो पचास रुपे पर्थी किसान भाईयों जिन्द मंडी में दान 15-10 का बाउ च्यारी सो रुपे पर्थी किसान भाईयों दान 17-18 का बाउ त्यारी सो रुपे पर्थी किसान भाईयों बाउ रहा च्यारी सो रुपे पर्थी किसान भाईयों दान 17-18 का बाउ त्यारी सो रुपे पर्थी किसान भाईयों दान 17-18 का बाउ त्यारी सो रुपे पर्थी किसान भाईयों दान 17-18 का बाउ त्यारी सो रुपे पर्थी किसान भाईयों दान 17-18 का बाउ त्यारी सो के उडल हात 1121 का भाव रहा 4520 रुपे नीगदु मंदी में किसान बाइव बासमती दान विका है 6450 रुपे प्रती के उड़ल के हिसाब से टोहाना मंदी में आज दान पंद्रẻ सु नो बिका है 3800 रुपे प्रती के उडल 1401 दान का भाव 4300 रुपे 17 215 bore दान कंबाईन का बाउ 3400 रुपे परतिक युटल, 1885 दान कंबाईन का बाउ 4280 रुपे परतिक युटल आज देखने को मिला है। जीवन नगर मंडी में किसान वहियों दान 1401 विकाय ब्याली सो रुपे से लेकर के किसान वहियों बात करें अगर नजफ फगेट मंडी की तो 1847 दान का आज 15,000 बेक की आवक हुई है यहां पर जो बाव रहा है वो 3500 रुपे से लेकर के 3700 रुपे परती के बीच में रहा है वहीं 1121 जो दान का बाव है वो रहा है 4700 रुपे परती के उंडल जो लाना मंडी में 1121 दान हाथ बिकाय 4690 रुपे कंबाईन बिकाय 4910 रुपे परती के उंडल खेर मंडी में सर्वती दान का बाव 2800 रुपे सुगंदा का बाव 3090 रुपे 1401 दान कमबाईन का बाव 4550 रुपे परती के उंडल 1509 दान हाथ का बाव 3500 रुपे मेनपुरी मंडी में दान 17-16 कमबाईन का बाव 3500 रुपे 3750 रुपे 1509 कमबाईन का बाव 3000 रुपे ताज दान विकाय 2500 रुपे से लेकर के 2790 रुपे परते के उंडल के हिसाब से तो यह किसन भाईयों आज अभी तक के दान के ताजा रेट है देश की तमाम मंडियों के जो भाव हैं वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं तो यह किसन भाईयों आपका अपना चेनल है जहां पर आपको दान के जो भाव हैं वो सबसे पहले पर दान किये जाते हैं तो आप इस चेनल को सबस्क्राइब कर लें बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक और शेयर कर दें तमाम मंडियों के जो भाव हैं वो हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहेंगे तो आपका अपना चैनल है चैनल पर आप बने रहेगा जानकारी आपको सबसे पहले मिलेगी आप कौन से मंडी से हैं कमेंट करके भी हमें जरूर बताएं